दोस्तों आज मैं आपको धर्ती के पांच ऐसे जानवरों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो साइज में छोटे होने के बावजूद किसी भी बड़े जानवर का शिकार आसानी से कर लेते हैं जिनें देखकर आप चोक जाएंगे समुंदर में रहने वाला ये एलियन अपने साथ एक हतियार रखता है जो कि उसकी आखों के नीचे मौजूद एक लाइट है जो अंदेरे में चमकती है जिससे जादातर इसके सिकार रेड लाइट को स्पोर्ट नहीं कर सकते जिसकी वज़े से ये मचली उनके लिए गायब हो कुक्की कटर सार्क ये काफी सातिर मचली है जो अपनी साइज की मचलियों से कभी फाइट नहीं करती क्योंकि इसके सिकार इससे भी बड़ी साइज के होते हैं जैसे की सार्क या फिर व्येल मचली ये इनने अपने नुकिले जबडों से इस तरीके से काटती है जिससे उनक जिन्दा छोड देती है और नए सिकार पर निकल जाती है जाइंट आइसोपोड इस जानवर के बहुत सारे पेर होते हैं जो समुंदर की गेराई में रहता है जिसकी साइज हमारे हाथों से बड़ी होती है जो जादातर मरे हुए जानवरों को खाता है ये कम खाने के साथ भी कहीं दिनों तक जिन्दा रह सकता है जापान के एक एक एक्वेरियम में ये पांच सालों तक बिना खाने के जिन्दा रहा पांडा एंड ये पांडा जैसी दिखने वाली एक चीटी है जिसके सरीर पर काफी सारे बाल है जिसका डंक काफी खतननाक है जो एक गाई को भी मार सकता है क्योंकि एक इसके डंक से काफी जादा दर्द होता है जो सिर्व रात के अंदेरे में दिखाई देती है दिनके उजाले में इसे देखने के चांस काफी कम होते है लेंप्रे ये दिखने में इलेक्टरी किल जैसा लगता है पर ये है उससे भी जादा खतननाक जिसका का परण इसके आगे की ओर बना अजीबों करीब सिर है जो बड़ी से बड़ी मचली को भी मार सकता है इसे वेंपायर भी कहा जाता है क्योंकि ये वेंपायर के जैसे मचलीयों का पुरा का पुरा खून पी जाता है दोस्तों मुझे इस वीडियो को बनाने में 16 गंटे लग गए लेकिन आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकिंड लगेगा इसलिए वीडियो को जरू लाइक कर दें वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लिस सब्सक्राइब करना न भूलें झाल झाल